अच्छा स्वामी जी बताएं, ये वृंदावन क्या है, ये वृंदावन की महिमा क्या है? लोग वृंदावन आते हैं तो वृंदावन में क्या दिखता है और क्या दिखना चाहिए?
वृंदावन की महिमा जो है महाराज जी, उसके विषय में एक छोटा सा हम दृष्टांत शास्त्रीय प्रमाण बता देते हैं।
जी।
भगवान इंद्रप्रस्थ में थे और यमुना जी के किनारे अर्जुन के साथ में भ्रमण कर रहे थे। तो भ्रमण करते करते भगवान ने वृंदावन के वृक्ष, वृंदावन की यमुना जी, वृंदावन के विषय में बात करना प्रारंभ कर दी। अब अर्जुन को लगा, वैसे तो वो भी भगवान के ही स्वरूप हैं, पर एक लीला की दृष्टि से अर्जुन जी को लगा कि ये क्या बात है, वही यमुना जी तो यहाँ बह रही हैं जो वृंदावन में बह रही हैं, जो वृक्ष वृंदावन में लगे हैं वो सब वृक्ष यहाँ भी लगे हैं, लेकिन भगवान वृंदावन की बहुत प्रशंसा करते हैं और यहाँ की कोई महिमा ही नहीं गाते हैं, जबकि यहाँ तो खूब चमक धमक है, सब कुछ है, यमुना जी हैं, वृक्ष है और सब कुछ है।
हम्म।
भगवान ने कहा कि तुमको ऐसे वृंदावन की महिमा का बोध नहीं होगा, हमारे साथ श्वेत द्वीप में चलो। और भगवान अर्जुन को साथ में लेकर के श्वेत द्वीप गए हैं और वहाँ अर्जुन ने देखा कि एक बहुत ही चमकता हुआ पर्वत है, न वहाँ घास है न वहाँ वृक्ष है, कुछ नहीं है, पर्वत देदीप्यमान हो रहा है, बहुत चमक रहा है। अर्जुन के नेत्र बंद होने लगे। भगवान ने कहा अर्जुन नेत्र तो खोलो तभी तो दिखेगा आगे क्या संसार है। बोले भगवान इस दिव्य तेज को हम अपनी आंखों से देख नहीं पा रहे हैं। तो भगवान ने कहा कोई बात नहीं, हम आपको सामर्थ्य देते हैं, आप इस दिव्य नेत्रों से उस दिव्य चित्र को देखो। तो अर्जुन को भगवान ने दिव्य नेत्र प्रदान किए और अर्जुन को दिखा के एक बहुत चमकता हुआ पर्वत है और उस चमकते हुए पर्वत पर एक कोई केवल हड्डी मात्र शेष है, ऐसे महापुरुष तपस्या कर रहे हैं। जैसे ही भगवान और अर्जुन दोनों उनके पास में पहुंचे तो वो उठे, भगवान का स्वागत किया, भगवान के चरणों में प्रणाम किया, भगवान का अभिनंदन किया, अभिवादन किया। अर्जुन ने कहा कि आप कौन हैं? बोले हम ऋषि हैं और तपस्या कर रहे हैं। बोले आपके शरीर पर तो मांस ही नहीं है। बोले हमने इतना तप किया है कि ये पूरा मांस समाप्त हो गया है, केवल हड्डी ही हड्डी बची है। अब बोले ये पर्वत कैसा पर्वत है, ये तो केवल चमक रहा है, न यहाँ वृक्ष है न यहाँ घास है, कुछ नहीं है, कैसा पर्वत है? बोले ये कोई साधारण पर्वत नहीं है, हमारी हड्डियों से ये पर्वत बना है। हम पूरे जीवन तपस्या करते हैं और अंत में जब हमारी मृत्यु का समय आ जाता है तो हम संकल्प करते हैं कि हमारा दोबारा हम इस अवस्था के हो जाएं सीधे कि हम भजन कर सकें, तो वो शरीर छूटता है और फिर हम भजन में लग जाते हैं, फिर वो शरीर छोड़ के फिर अंत में फिर संकल्प करते हैं। तो ऐसे करते करते हमारे लाखों जन्म व्यतीत हो गए, उन लाखों जन्मों की हड्डियां ही ये तप के प्रभाव से चमक रही हैं और मैं यहाँ बैठ कर के भजन कर रहा हूँ। तो अर्जुन ने कहा इतनी घोर तपस्या का आप क्या फल चाहते हैं?
फल क्या है? हम्म।
इतनी घोर तपस्या आप क्यों कर रहे हैं? इतने में तो लोगों को ब्रह्मासन मिल जाएगा, इंद्रासन मिल जाएगा, जो चाहे वो मिल जाएगा, फिर भी आप तपस्या कर रहे हैं, क्या कारण है? और व्यक्ति अंतिम साधन है व्यक्ति का, अंतिम साध्य है व्यक्ति का भगवान, और साक्षात श्री कृष्ण तुम्हारे सामने खड़े हैं।
बिल्कुल।
अब तो तुमको तपस्या बंद कर देनी चाहिए, अब तो कोई तपस्या का हेतु नहीं है। बोले नहीं, हम अभी भी तपस्या करेंगे। क्यों? आपके लक्ष्य भगवान नहीं है? बोले हमारे लक्ष्य भगवान नहीं है, हमारा लक्ष्य तो श्री वृंदावन धाम है। हम श्री वृंदावन धाम में जाना चाहते हैं, वहां वास करना चाहते हैं, बस इतने के लिए हम इतने लंबे समय से तपस्या कर रहे हैं।
वाह,
अर्जुन ने भगवान से कहा कि जब इतने लंबे समय से ये इसके लिए तपस्या कर रहे हैं तो आप इनको वृंदावन धाम प्रदान क्यों नहीं कर देते? भगवान ने कहा हम वहां के यदि मुख्य हों तो हम वृंदावन धाम का वास दे सकते हैं, पर हम तो वहाँ के मुखिया जी हैं नहीं, वहाँ की मुखिया तो श्री राधा रानी है। वो यदि निवास वहाँ प्रदान करना चाहें, वो यदि वहाँ वास दे दें तो मिल सकता है, लेकिन ये है कि हम भी राधा रानी के ही साथ रहते हैं तो कुछ अधिकार हमारे पास भी हैं। तो हम इतना कर सकते हैं कि जब श्वेत द्वीप से इनका विमान मेरे धाम की ओर जाएगा तो तीन दिन के लिए वो वृंदावन धाम में रुकेगा, तीन दिन इनको वृंदावन धाम में रहने का सौभाग्य प्राप्त होगा और उसके बाद में फिर इनका विमान मेरे धाम की ओर बढ़ जाएगा। इतना तो मैं कर सकता हूँ, पर तीन दिन से ज़्यादा निवास कराने की सामर्थ्य मेरे अंदर नहीं है। उसके लिए तो श्री राधा रानी के चरणों में जाकर के प्रार्थना करनी पड़ेगी। बस आप इतने से समझ सकते हैं कि वृंदावन की क्या महिमा होगी।
सुंदर, सही है। देखिए, वृंदावन धाम सामान्य नहीं है। बिहारी जी की महफिल को बिहारी जी सजाते हैं और वृंदावन वही आते हैं जिन्हें बिहारी जी बुलाते हैं। हमें और आपको सहज में चीज़ें मिल जाती हैं तो हम उसकी कदर नहीं करते। वृंदावन धाम सामान्य धरती नहीं है। ये यमुना जी साक्षात विरजा नदी है, विरजा मैया है जो बैकुंठ में विराजी हैं। ये धाम वृंदावन बैकुंठ का ही हिस्सा है, ये कोई सामान्य भूमि नहीं है। जब भगवान बाराह जब भगवान बाराह हिरण्याक्ष को मारते हैं और पृथ्वी की स्थापना करते हैं तो पृथ्वी का आधार क्या है, पृथ्वी रखें कहाँ?
जी।
तो वृंदावन धाम में। इसलिए आज भी बाराह घाट है।
जी।
भगवान श्रीमन नारायण ने पृथ्वी को इस बैकुंठ में, इस वृंदावन में ही ये पृथ्वी टिकी हुई है। केंद्र बिंदु वृंदावन है। वृंदावन में ही पृथ्वी बाराह भगवान ने स्थापित की। तो ये वृंदावन वो है। आज भी यहाँ बाराह घाट है। बाराह घाट मतलब जहाँ बाराह भगवान ने आकर के पृथ्वी को वृंदावन में स्थापित कर दिया। तो ये पूरी पृथ्वी वृंदावन से टिकी हुई है। ये वो धाम है, ये वृंदावन पृथ्वी का है। जैसे काशी को कहा जाता है कि काशी पृथ्वी का हिस्सा नहीं है। काशी मतलब शिव जी का त्रिशूल, शिव जी कैलाश से ही वहाँ का सब कार्यभार चलता है।
काशी पृथ्वी का हिस्सा नहीं है, इसलिए राजा हरिश्चंद्र को जब सब कुछ ले लिया गया तो काशी जाना पड़ा, क्योंकि काशी का राजा केवल शंकर जी हैं। काशी के राजा कोई व्यक्ति, काशी का राजा आज तक कोई व्यक्ति हुआ ही नहीं, किसी व्यक्ति के हिस्से में काशी नहीं आती। काशी के राजा शिव जी हैं। ऐसे जैसे काशी पृथ्वी का हिस्सा नहीं है, ऐसे वृंदावन पृथ्वी इस वृंदावन में टिकी और ये वैकुंठ है।
और ऐसे श्रीधाम वृंदावन में आप सात सात दिन सभी भक्तों को वास भी देते हैं और भगवान की कथा भी सुनाते हैं कि महाराज जी की कितनी बड़ी आप सब लोगों के ऊपर कृपा है।